India में आज़ादी से पहले के ब्रिटिश आर्किटेक्चर की बहुत सारी बिल्डिंग्स है, क्या हम उन्हें डिमोलिश करने का सोच सकते हैं? उसी तरीके से ये जो तीन Criminal Laws है ये India के तीन बड़े स्ट्रक्चर्स की तरह है जो हर इंडियन को इम्पैक्ट करते हैं। पर पिछले सौ सालों में crimes का नेचर, क्राइम करने का तरीका और क्रिमिनल सब में ज़मीन आसमान का फ़र्क आ गया। और सच बोलो, आज से सौ साल पहले कोई कैसे सोच पाया होगा कि साइबर क्राइम नाम का भी क्राइम हो सकता है? और इसीलिए पार्लियामेंट ने इन तीन लॉज को इन तीन नए लॉ से रिप्लेस करने का सोचा है, जिसे हम क्रिटिकली एनालाइज करने वाले हैं आज की इस वीडियो में। हे एवरीबॉडी, मैं हूँ प्रिया और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे सबसे पहले गवर्नमेंट को ऑब्जेक्टिव क्या है इन लॉज को लाने के पीछे। दूसरा, जितना बड़ा चेंज इनके नाम में लग रहा है क्या उतना ही बड़ा चेंज लॉज में भी आया है? और तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट, सिस्टम में जो प्रॉब्लम पहले एग्जिस्ट कर रही थी क्या नए लॉज को लाने से ये प्रॉब्लम सॉल्व हुई है या नहीं? बहुत कुछ है ना जानने को, तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
अंग्रेजों द्वारा बनाए गए, अंग्रेजों की संसद के द्वारा पारित किए गए ये तीनों कानूनों को समाप्त कर कर आज हम तीनों नए कानून पुरस्थापित करने के लिए मैं आया हूं।
किस लोकतंत्र की आप बात करते हो जहां ऐसे कानून हो? दुनिया में बताइए ऐसा कानून कहीं है? किसी भी लोकतंत्र देश में ऐसा कानून है?
अब कोई भी Criminal Law अच्छा है कि नहीं ये जज करने के बहुत सारे पैरामीटर्स हो सकते हैं, पर मेरे हिसाब से एंड में बात तीन चीज़ों पे आती है। पहला, क्या टाइमली जस्टिस मिला? दूसरा, क्या अक्यूज को फेयर ट्रायल मिला? और तीसरा, क्या विक्टिम को फेयर कंपनसेशन मिला? एक्चुअली हम ना इससे पहले आते हैं कि जो एक्ट है क्यों बनाए जाते हैं, इसे क्यों लिखे जाते हैं। तो इसके तीन अच्छे फंडे हैं, नॉलेज, यूनिफॉर्मिटी और सर्टेनिटी। नॉलेज इस प्रकार से कि आपको पता है ये प्रिज्यूम किया जाता है कि India में जितने भी लॉज है आपको हर एक के बारे में पता है। फॉर एग्जाम्पल, कोई सोलह सत्रह साल का बच्चा अपनी गाड़ी लेके निकला है बिना हेलमेट पहने और वो पकड़ा जाता है, तो वो ये प्लीड नहीं कर सकता कि उसे तो पता ही नहीं था कि ऐसा कोई लॉ है। Ignorance of law is not an excuse. तो नॉलेज प्रॉपरली मिल सके इसलिए एक्ट को लिखा जाता है। बाकी दो रीजन है यूनिफॉर्मिटी और सर्टेनिटी। तो India के हर हिस्से में क्राइम की सेम डेफिनेशन और पनिशमेंट की सेम डेफिनेशन हो, ताकि अक्यूज को फेयर ट्रायल मिल सके और विक्टिम को फेयर कंपनसेशन मिल सके। अगर ये बेसिक क्लियर हो गए तो अब हम आते हैं हमारे तीन एग्जिस्टिंग लॉज के ऊपर। पहले इन्हें समझेंगे और फिर जो तीन नए लॉज आए उन्हें समझते हैं। तो सबसे पहले है Indian Penal Code या IPC. ये बताता है कि कोई एक्ट क्राइम कब बनता है, अगर बनेगा तो उसकी क्या पनिशमेंट होगी। इसके बाद है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, ये अरेस्ट, इन्वेस्टिगेशन, बेल और ट्रायल की प्रोसीजर की बात करता है। और लास्टली Evidence Act, जैसे कि नाम बता रहा है, ये एविडेंस की admissibility, burden of proof, expert opinion की बात करता है। अगर सिंपली एक एग्जाम्पल समझे तो मानिए कि कोई मर्डर हुआ है, अब वो जो एक्ट है वो मर्डर है कि नहीं, अगर है तो उसकी क्या पनिशमेंट होगी ये बताएगा IPC. अब अगर मर्डर हो गया है तो उस इंसान को अरेस्ट कैसे किया जाएगा, इन्वेस्टिगेशन कैसे होगा, अक्यूज के क्या राइट्स होंगे, ये बताता है CrPC. और फाइनली Evidence Act एविडेंस की एडमिसिबिलिटी की बात करता है। ये जो सारे एक्ट्स हैं ना, इन्हें टाइम टू टाइम अमेंड किया जाता है सोसाइटी की नीड्स को देखते हुए, बढ़ते crimes को देखते हुए। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल कंपनीज एक्ट 1956, वो टाइम के हिसाब से पुराना हो गया था, इसलिए इसे अमेंड करके कंपनीज एक्ट 2013 लाया गया। अच्छा, एक और चीज़, अगर आप एक लॉ स्टूडेंट है या लॉ में इंटरेस्ट रखते हैं तो एक बुक जो मैं आपको रेकमेंड करना चाहूँगी तो मुझे बहुत काम की लगी और आपको भी लगेगी, वो है landmark judgments that change India. इस बुक में ना केशवानंद भारती केस से लेकर अभी तक जितने भी लैंडमार्क केसेस हुए हैं उन्हें बहुत ही अच्छे और सिंपल तरीके से एक्सप्लेन किया गया। नहीं नहीं, ये वो बुक नहीं है, क्योंकि ये बुक मैंने Audible में कंप्लीट की थी। और यार ये Audible कितना प्यारा कंसेप्ट है, मतलब हर जगह मुझे बुक लेके जाने की, बुक गुम जाए उसकी टेंशन नहीं, कोई फ्रेंड ले ले तो वापस लेने की टेंशन नहीं ज़रूरत है। हर जगह अपने पास फ़ोन होता ही है, जैसे ही आप फ्री हो आप लर्निंग कंटिन्यू कर सकते हो। और आपको पता है Audible सबसे बड़ा डेस्टिनेशन है ऑडियो बुक्स और पॉडकास्ट का, तो अगर आपको प्रोडक्टिविटी इंक्रीज करनी तो उस पर भी आपको बुक्स मिल जाएगी। जैसे एक और बुक जो यहाँ मैंने पढ़ी वो है फली एस नरीमन की ये बुक, जिसमें सारे कंटेम्प्रेरी इश्यूज को लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से एक्सप्लेन किया गया है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे और पिन्ड कमेंट पे आपको लिंक मिल जाएगी, वहां जाकर आप दो महीने का Free Trial और अनगिनत बुक अवेल कर सकते हैं। और इन दोनों में से अगर आप कोई भी बुक पढ़ते हैं तो वापस आके बताइएगा कैसी लगी, ठीक है। चलिए वीडियो कंटिन्यू करते हैं। चलिए अब एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं कि जो एग्जिस्टिंग लॉज है इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो इसके लिए हमें थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा। तो ब्रिटिश पीरियड में चार लॉ कमीशन सेटअप की गई थी डिफरेंट सब्जेक्ट्स पर लॉ बनाने के लिए। इसमें जो फर्स्ट लॉ कमीशन थी इसमें थे थॉमस बैबिंगटन मैकॉले और तीन और मेंबर्स, जिन्होंने India के लिए कुछ इंपॉर्टेंट लॉज बनाए। इसके बाद सेकंड, थर्ड और फोर्थ लॉ कमीशन भी बनाई गई, जिन्होंने इंडियन कंडीशंस को देखते हुए अगले पचास सालों में कुछ इंपॉर्टेंट लॉज बनाए। इनके कंट्रीब्यूशन इतने इंपॉर्टेंट थे कि आज की डेट पे भी India के जो बहुत इंपॉर्टेंट लॉज है जैसे contract act, transfer of property, civil procedure code, ये भी उनकी ही then है। अब आते हैं हमारे ओरिजिनल क्वेश्चन पे कि जो एग्जिस्टिंग लॉज है उसमें आखिर प्रॉब्लम क्या है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो लॉज है ये ब्रिटिशर्स ने बनाए थे, अब ये अच्छे हैं या बुरे ये तो दूसरा क्वेश्चन हुआ। पहली बात ये है कि इनको बनाने को ऑब्जेक्टिव ही था India के रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करना और किसी भी टाइप के रिवोल्ट को होने से रोकना। इसके साथ ही पार्लियामेंट में अमित शाह ने ये कहा कि इन लॉज में अभी भी चार सौ से ज्यादा जगहों पर ब्रिटिश क्राउन का जिक्र है, जो आजादी के सेवेंटी फाइव इयर्स बाद भी कॉलोनियल स्लेवरी दिखाता है। इसके अलावा और भी प्रॉब्लम्स है एग्जिस्टिंग Criminal Laws में, जैसे वो जेंडर न्यूट्रल नहीं है, कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर है एटसेट्रा। और इन सारी प्रॉब्लम्स को नए लॉज में एड्रेस किया गया है। अब ये है इस वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जिसमें हम पता लगाएंगे कि इन नए लॉज में आखिर नया क्या है। तो Indian Penal Code को रिप्लेस करने के लिए प्रपोज किया गया है Bharatiya Nyaya Sanhita. पुराने एक्ट में टोटल फाइव सेवेंटी सिक्स सेक्शंस थे, जो अब नए बिल में सिर्फ थ्री फिफ्टी सिक्स है। लगभग वन सेवेंटी फाइव सेक्शंस को मॉडिफाई करने की बात की गई है। आठ नए प्रोविजंस ऐड किए जाएंगे और ट्वेंटी टू सेक्शंस को हटाने की बात की गई है, जो किसी और तरीके से न्यू बिल में ऐड किए जाएंगे। अगर हम IPC और नए बिल को कंपेयर करें तो ये वो प्रोविजंस है जो हटाए गए हैं। इनमें बहुत ही इंपॉर्टेंट लॉज जैसे सेक्शन वन ट्वेंटी फोर है sedition, section three zero nine attempt to commit suicide, gang rape on a woman और सेक्शन फोर नाइंटी सेवन अडल्ट्री जैसे इंपॉर्टेंट प्रोविजंस है। इसके बाद इस लिस्ट में आपको वो प्रोविजंस मिलेंगे जो IPC में नहीं थे, जो कि इस नए बिल में देखने को मिलेंगे। इसमें नए जमाने के नए crimes को कोडिफाई किया गया है, जैसे कि false promise to marry, gang rape on a woman under the age of eighteen, Mob lynching, organised crime, offence of a terrorist act और स्नैचिंग जैसे क्राइम्स जो पहले एग्जिस्ट नहीं करते थे उन्हें ऐड किया गया है। इसके बाद code of criminal procedure code की जगह Bharatiya Nagrik Suraksha Sanhita propose किया गया है। पहले 484 सेक्शंस थे जो अब नए बिल में 533 हो गए हैं। इसमें 9 न्यू प्रोविजंस ऐड किए गए हैं और 10 ऐसे सेक्शंस हैं जिन्हें हटाकर किसी और तरीके से ऐड किया गया है। अगर हम CrPC और नए बिल को कंपेयर करें तो ये वो प्रोविजंस है जो CrPC से डिलीट किए गए हैं और ये वो प्रोविजंस है जो कि ऐड किए गए हैं। और Evidence Act की जगह Bharatiya Sakshya Sanhita propose किया गया है। एक्ट में अभी 167 सेक्शंस है और नए बिल में 170 सेक्शंस है। Evidence Act से ये 5 सेक्शंस को हटाया गया है और इस एक नए सेक्शन को ऐड किया गया है। अब नए और पुराने लॉज में क्या-क्या चेंजेस हुए हैं ये और अच्छे से समझने के लिए हमने एक्ट में ही चेंजेस मार्क कर दिए हैं, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगी। अब है जजमेंट टाइम। हम नए लॉज में ये देखेंगे कि अच्छा क्या-क्या है और बुरा क्या-क्या है। शुरुआत करते हैं अच्छे से। तो पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये उठता है कि क्या ये नए लॉ जेंडर न्यूट्रल हो पाए, क्योंकि पुराने एक्ट का मेजर क्रिटिसिज्म यही था कि वो जेंडर न्यूट्रल नहीं थे। तो इसका आंसर हाँ है। देखिए विक्टिम के एंगल से भी देखिए और परपेट्रेटर के एंगल से भी। तो जो नए लॉज है ये परपेट्रेटर के एंगल से जेंडर न्यूट्रल हुए। For example outraging the modesty of a women, पुराने एक्ट के हिसाब से ये जो क्राइम है ये सिर्फ और सिर्फ मेन कमिट कर सकते थे, वुमेन के अगेंस्ट आप केस फाइल नहीं कर सकते थे। पर नए एक्ट के हिसाब से ये जो क्राइम है ये मेन और वुमेन दोनों कमिट कर सकते हैं, दोनों के अगेंस्ट आप केस फाइल कर सकते हैं। तो परपेट्रेटर के एंगल से हाँ जेंडर न्यूट्रल हुआ है, पर विक्टिम के सेंस से नहीं। दूसरा, तारीख पे तारीख के सिस्टम को खत्म करने की कोशिश की गई है। गवर्नमेंट का कहना ये है कि ये जो नए चेंजेस है इससे हम लीगल सिस्टम को और एफिशिएंट और प्रोडक्टिव बनाना चाहते हैं। तो अगर कोई भी केस फाइल करता है तो 3 साल के अंदर इक्विटेबल जस्टिस डिलीवर किया जाएगा। इसके साथ ही चार्जशीट फाइल करने का मैक्सिमम टाइम लिमिट 180 डेज सेट किया गया है ताकि ट्रायल का प्रोसेस स्टार्ट किया जाए और अननेसेसरी डिले अवॉइड किया जा सके। इसके बाद नए जमाने के नए क्राइम्स जैसे snatching, mob lynching, fake promise to marry, question paper leak, ATM theft, Ponzi schemes, इन सारे क्राइम्स को अच्छे से और स्ट्रिक्टली रिकॉग्नाइज किया गया है। इसके साथ ही terrorist activity, separatism, arm rebellion against the government, जिससे इंडिया की सिक्योरिटी और सॉवरेनिटी थ्रेट में जाए, इन एक्ट्स को भी अलग से रिकॉग्नाइज किया गया है। पहले जो एक्ट था उसमें ये किसी एक सेक्शन के अंदर ही डील किए जाते थे। फिर छोटे मोटे अपराध, पेटी ऑफेंसेस जैसे नशे में हंगामा करना, 5000 से कम की चोरी करना, इन सारे ऑफेंसेस के लिए पहली बार community service as a punishment introduce की गई है। फिर एक काफी कंट्रोवर्शियल लॉ सेडिशन को रिपील किया गया, पर ये सिर्फ कहने की बात है क्योंकि उसी से मिलता जुलता एक नया सेक्शन नए बिल पे इंट्रोड्यूस भी किया गया है। चलिए अब इन नए बिल्स के मेजर क्रिटिसिज्म और इनकी खराबियां देखते हैं। तो सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म जो सामने आ रहा है वो इनके नाम को लेकर। लोगों का कहना यह है कि ये एक तरीके का हिंदी इम्पोजिशन है, जिसका रिस्पॉन्स ये आता है कि जो नाम है ये संस्कृत में है और जो अंदर के कंटेंट्स है ये इंग्लिश में दिए गए, तो कोई हिंदी इम्पोजिशन नहीं हो रहा है। फिर सवाल ये आता है कि जो एग्जिस्टिंग नाम है हम इसे ही कंटिन्यू क्यों नहीं कर सकते थे।
तो इसका जवाब ये आता है कि जो एग्जिस्टिंग लॉज है ये पनिशमेंट पे फोकस करते हैं, पर जो नए लॉज है ये पनिशमेंट पे नहीं बल्कि जस्टिस पे फोकस करते हैं। इसके बाद सवाल ये आता है कि जो एग्जिस्टिंग लॉज है क्या इनका ही अप्रोप्रिएट अमेंडमेंट या मॉडिफिकेशन करके काम नहीं चल सकता था, क्या नए लॉज लाना ज़रूरी था? इसका रिस्पॉन्स ये आता है कि अमेंडमेंट या मॉडिफिकेशन करने से जो प्रिंसिपल है ना उसे आप चेंज नहीं कर सकते। जैसे फॉर एग्जांपल अगर कोई कपड़ा है जो जगह जगह से फट गया है, उसको आप कितनी बार रफू करोगे, इससे अच्छा नया कपड़ा ही ले आओ। इसमें ध्यान देने वाली बात यह भी है कि जो एग्जिस्टिंग लॉज है इसमें बहुत सारे कॉलोनियल रेफरेंसेस थे। इसके साथ ही जो पूरा स्ट्रक्चर है वो काफ़ी स्कैटर्ड है, वहीं जो नए लॉज है उनका अच्छा स्ट्रक्चर है। अब एक इंपॉर्टेंट बात जो मुझे आपको बतानी थी कि इन नए लॉज में काफ़ी सारे अच्छे प्रोविजंस हैं, जैसे डिजिटाइजेशन की बात की गई है, फॉरेंसिक टीम को इन्वॉल्व करने की बात की गई है, चार्जशीट के लिए स्ट्रिक्ट टाइमलाइन दी गई है, स्टेटमेंट रिकॉर्ड करते वक्त वीडियो रिकॉर्डिंग होनी चाहिए ये भी बोला गया है। पर हमें ध्यान इस पे देना है कि क्या भारत का इंफ्रास्ट्रक्चर इतना स्ट्रांग है कि इन प्रोविजंस को हम सच में इंप्लीमेंट कर सके। मेरे ख्याल से इस पॉइंट पे क्लैरिटी हमें आने वाले टाइम पे ही मिलेगी। पर इन लॉज का हम क्या करते हैं क्या नहीं ये डिसाइड करने से पहले लीगल सिस्टम में क्या फ़र्क आएगा इस पे भी ध्यान देने की ज़रूरत है। जितने भी स्कूल्स और कॉलेजेस सबका सिलेबस चेंज होगा, कोर्ट का काम करने का तरीका चेंज होगा, जितने भी लॉयर्स हैं उन्हें फिर से सेक्शंस याद करने पड़ेंगे। तो कुछ भी डिसाइड करने से पहले इन पे क्या इम्पैक्ट हो रहा है इस पे भी ध्यान देने की जरूरत है। अब आप सबको जो चिंता सता रही है उसकी बात करते हैं कि आने वाले एग्जाम्स के लिए कौन सा एक्ट पढ़ा जाए, एग्जिस्टिंग लॉज या नए वाले। इसके लिए प्रोसेस ऑफ इनैक्टमेंट समझते हैं, मतलब कि ये जो बिल्स हैं ये एक्ट कैसे बनेंगे ये समझते हैं। तो देखिए 2020 में गवर्नमेंट ने एक कमेटी बनाई थी जिनका एम था इन तीनों लॉज में चेंजेस और रिविजन रिकमेंड करना। फिर 2022 में इस कमेटी ने अपने रिकमेंडेशंस पे पब्लिक के सजेशंस लिए, क्योंकि ऐसा कोई भी बड़ा चेंज जो पब्लिक एट लार्ज को अफेक्ट करता है उस पर पब्लिक ओपिनियन लेना जरूरी है, जैसे अभी यूनिफॉर्म सिविल कोड पे लिया गया था। इसके बाद कमेटी ने अपनी रिपोर्ट गवर्नमेंट को सबमिट की और लॉ मिनिस्ट्री ने राज्यसभा को बताया कि प्रेजेंट गवर्नमेंट ने करंट Criminal Laws का एक कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू स्टार्ट कर दिया है। और फाइनली इस मॉनसून सेशन के आखिरी दिन यूनियन होम मिनिस्टर ने इन तीन नए बिल्स को टेबल किया। अब ये जो बिल है ये एक्ट कैसे बनेंगे, तो पार्लियामेंट की एक स्टैंडिंग कमेटी इसे रिव्यू करेगी और ये देखेगी कि इस पे कितने चेंजेस की जरूरत है। फिर दोनों हाउसेज में पास कराना होगा और प्रेसिडेंट का असेंट लेना होगा, तब जाके ये बिल एक्ट बनेगा। क्या ये बिल सच में एक्ट बनेंगे? तो अगर नेक्स्ट इलेक्शन में यही गवर्नमेंट कंटिन्यू करती है तो फिर ये एक्ट आकर रहेंगे। देखिए ये जो चेंजेस है ये आगे जाकर ज़रूर सोसाइटी के लिए बेनिफिशियल होंगे, पर इंपॉर्टेंस हमें प्लानिंग पर देनी होगी, क्योंकि लॉज लाना एक बात है और इसे इम्प्लीमेंट करना दूसरी। सारे स्टेक होल्डर्स का ध्यान रखकर प्लान और इम्प्लीमेंट किया जाए। जैसे डीमोनेटाइजेशन भले ही इंडिया के लिए बेनिफिशियल है, पर जब इसे अनाउंस किया गया था तो काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम्स हुई थी। तो ये जो नए लॉज आएंगे वो बस लीगल फ्रेटर्निटी को ज़्यादा तकलीफ ना दे। फॉर एग्जाम्पल अगर पुराने केसेस पुराने लॉज से और नए केसेस नए लॉ से प्रोसेस करने पड़ेंगे तो कंफ्यूजन के साथ इनकन्वीनियंस आ सकता है। तो देखिए एक्ट्स को, लॉज को तो हम आराम से चेंज कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। रियल चैलेंज है इन एक्ट को अच्छे से एग्जीक्यूट करवाने में और कोर्ट को एफिशिएंटली काम करवाने में।
अभी जो बिल्स हैं ये एक्ट्स बनते हैं कि नहीं, बनते हैं तो कितने सक्सेसफुल होते हैं, ये हम आने वाले वीडियोस में भी डिस्कस कर लेंगे। ये थी मेरी आज की वीडियो तीन इंपॉर्टेंट बिल्स को लेकर। मैं उम्मीद करती हूँ कि आज की इस वीडियो में आपको कुछ नया सीखने को मिला हो। अगर हाँ तो नीचे कमेंट करके बताइएगा कि इन बिल्स को लेकर आप ऑप्टिमिस्टिक हैं या नहीं। इसके साथ ही जो मेरी Audible बुक रिकमेंडेशन है इसे भी चेकआउट करिएगा। एक और पॉडकास्ट जो मुझे आपको रिकमेंड करना था वो था नंदा देवी मिस्ट्री पॉडकास्ट, ये भी बहुत अच्छा है। इनमें से किसी में भी आपको इंटरेस्ट हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे और पिन्ड कमेंट पे आपको लिंक मिल जाएगी, वहां जाकर आप दो महीने का Free Trial और अनगिनत बुक अवेल कर सकते हैं। तो अगर कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो तो जरूर बताइएगा। That's it for now, see you in the next class, bye bye.